नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक जुलाई को पुष्य नक्षत्र पड़ रहा है। जैसे कि तीस जून को तो गुप्त नवरात्रा शुरू हो जाएंगे, लेकिन एक जुलाई को पुष्य नक्षत्र रहेगा, शुक्र पुष्य नक्षत्र। पुष्य नक्षत्र के स्वामी जो हैं वो शनिदेव हैं वैसे तो, लेकिन शुक्रवार को जो पुष्य नक्षत्र पड़ रहा है अपने आप में बहुत शुभ है। पुष्य नक्षत्र में आप किसी भी प्रकार के उपाय करें, किसी प्रकार के अपने कार्य प्रारंभ करें, कोई खरीदारी करें, कुछ भी कार्य जो आपको जिस कार्य को आगे बढ़ाना हो, जिसकी उन्नति करनी हो, जिसके शुभ फल प्राप्त करने हो, वो कोई भी कार्य आप पुष्य नक्षत्र में कर सकते हैं। क्योंकि ये ये गुरु पुष्य नक्षत्र भी होता है, रवि भी होता है, लेकिन अब की बार शुक्र शुक्र पुष्य नक्षत्र पड़ रहा है, तो श्री माँ लक्ष्मी की उपासना करने का, उनकी कृपा प्राप्त करने का, भगवान विष्णु की, भोलेनाथ चूँकि शुक्रदेव के स्वामी हैं, भोलेनाथ माँ पार्वती, सबकी कृपा प्राप्त करने का बहुत ही शुभ समय है। जो आज का उपाय बताने जा रही हूँ, आपको बात करने जा रही हूँ, उससे उपाय को माता पिता भी करें और उस उपाय को बच्चे भी कर सकते हैं। कैसे कैसे करना है अभी आपको आगे बता रही हूँ, video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा, किस किस प्रकार करना है। और उस दिन के, जो शुक्रवार के दिन के दो उपाय सुबह और शाम के बताने वाली हूँ, तो आप उसको सुन लीजिए किस प्रकार से करना है। जो बच्चे विवाह के लिए पीड़ित हैं, जो विवाह की परेशानी को झेल रहे हैं, जिनके विवाह योग नहीं बन रहे हैं, रिश्ते आते हैं और चले जाते हैं, उन बच्चों को ये उपाय अवश्य करना चाहिए। और इसके साथ ही आपके माता-पिता अगर परेशान हैं, आपके साथ ही विवाह शादियां आपके योग नहीं बन रहे हैं, तो वो भी इस एक दिन का उपाय ज़रूर करें। एक ही दिन में आपके सगाई विवाह के सब पक्के योग बन जाएंगे, क्योंकि ये नक्षत्र इतना शुभ है। इस नक्षत्र पर आपको करना कुछ नहीं है, आपके पास सिर्फ होने चाहिए दस रुपये, यानी कि होने चाहिए से मेरा मतलब है कि खर्च सिर्फ दस रुपये होंगे। होंगे तो बहुत सारे पैसे आपके पास, लेकिन खर्च इसमें सिर्फ दस रुपये होने हैं। शुरुआत में सुबह के समय, शुक्रवार के दिन सुबह के समय अर्ली मॉर्निंग ब्रह्म मुहूर्त में उठ के <coughs> सॉरी इस उपाय को कर लीजिएगा। आपको करना क्या है, या तो पहले दिन दस रुपये खर्च करिए या फिर उसी दिन सुबह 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 तो कहाँ खर्च करेंगे, पहले दिन आपको दस रुपये के बताशे लेके आने हैं। बताशे क्या होते हैं? सफ़ेद चीनी के बने हुए होते हैं और ये मिठाइयों की दुकान पर आराम से मिल जाते हैं। ये बताशे लेके आइएगा, पहले दिन ला के रख लिए रख लीजिए, और शुक्रवार के दिन सुबह ये बताशे दस रुपये के लेके आपको भोलेनाथ के मंदिर जाना है।
भोलेनाथ माँ पार्वती के मंदिर जाना है। और आप अगर ये कहते हो कि <clears throat> Bholenath Parvati का माँ पार्वती का मंदिर आपके पास नहीं है, तो आप विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी के मंदिर भी जा सकते हैं, इनके भी यहाँ जा सकते हैं। तो जाने के बाद वहाँ आप ये दस रुपये के बताशे आपको वहाँ अर्पित करने हैं, चढ़ाने हैं। विशेष तौर से तो कहूँगी कि भोलेनाथ के मंदिर आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। आप उनके मंदिर जाइएगा, माँ लक्ष्मी विष्णु भगवान को ये दस रुपये के बतासे अर्पित कर दीजिएगा। अर्पित करने के बाद पंडित जी को, पंडित जी आपको ये इन बताशों में से उनको कहिए कि हमको प्रसाद वो दे देंगे आपको, आप ये प्रसाद ले लीजिएगा। आपको चार बताशे दें, पाँच दें, जितने भी दें आप ले लेना। और लेने के बाद बाकी बताशे आप पंडित जी को कहना कि सबको एक एक वो बांट दें वहाँ पर। और जो बताशे आप लेके घर आ जाओ, अब उस उनसे आपको उपाय करना है। वो बताशे आप घर लेके आ जाएं तो आपको क्या करना है, अपने शीघ्र विवाह की मनोकामना के लिए, और माता पिता कर रहे हो तो दोनों को ही बता देती हूँ कि किस तरह से करना है। अगर माता पिता करें तो कैसे करें और बच्चे करें तो कैसे करें। बच्चों का होना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि इसमें शुक्रदेव जो हैं, गुरु और शुक्र की मजबूती के बिना विवाह शादी होती नहीं है। और शुक्रदेव के जो सुनहरी मौका आया है पुष्य नक्षत्र का, शुक्र पुष्य नक्षत्र का, इसमें इस उपाय के लिए किससे एक ही दिन में जो विवाह योग बनने हैं वो उसके कारण से बच्चों का होना वहाँ बहुत ज़रूरी है। आप लीजिएगा आधा गिलास दूध। अगर आप दूध से नफरत करते हैं, नहीं पीते हैं, तो बहुत थोड़ा कटोरी में ले लीजिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा। और अगर आप पसंद करते हैं दूध तो फिर चाहे गिलास भर के ले लीजिएगा। आप दूध लीजिएगा, दूध में वो एक बताशा, बाकी बताशे जो आप लाए हैं आपके परिवार के में सबको चाहे बांटे, लेकिन एक बताशा आपको उस गिलास के दूध में डालना है। <clears throat> डालने के बाद आपको गिलास हाथ में लेना है। अब आपको चाहे तो पूजा घर में बैठ जाइए, चाहे आपके पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके किसी अच्छी जगह पर बैठ जाइए और शुक्रदेव के मंत्र का ग्यारह बार या फिर इक्कीस बार या फिर एक सौ आठ बार, तीनों में से कोई भी एक संख्या पकड़ के आपको जप करना है। मंत्र क्या रहेगा? ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः, ये मंत्र आपका रहेगा शुक्रदेव का। इसको या तो ग्यारह या इक्कीस या एक सौ आठ बार जप करने के बाद आप वो दूध का गिलास को भगवान के आगे प्रार्थना करते हुए कि मेरा शीघ्र विवाह हो जाए, शीघ्र विवाह योग बने, शुक्रदेव प्रसन्न हो, भोलेनाथ, माँ पार्वती, विष्णु भगवान, गुरु भगवान और शुक्रदेव दोनों ही प्रसन्न हो, ताकि मेरे विवाह योग तुरंत बने और आज का ये उपाय जो मैं कर रही हूँ इसके तुरंत मुझे रिजल्ट मिले। ऐसी विनती प्रार्थना करते हुए आपको बहुत श्रद्धा भावना से करना, बहुत पॉजिटिव होकर रहकर करना। इस चीज़ को करने के बाद उस दूध को पी जाना है। अगर माता पिता कर रहे होंगे तो वो यहाँ तक उपाय कर सकते हैं, लेकिन फिर दूध तो बच्चों को ही पीना होगा। जो विवाह की समस्या से पीड़ित हैं उसी बच्चे को दूध पिलाना होगा, चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो। अगर बेटा और बेटी खुद कर रहे हो तो वो खुद फिर वो उस दूध को पी लें। उस दूध को पीने के बाद अब आपका जो आगे वाला उपाय आता है वो शाम के समय का उपाय है। ये सुबह आपने कर लिया, आपका हो गया। अब शाम को आपको एक जो शुक्र के प्रतीक दही है वो थोड़ा लेना है। अगर आपके घर में जमा हुआ है तो आप पूरा दही जो जमा हुआ हो रात का, वो सुबह कोई लोग और खाएं, उससे पहले सबसे पहले सबसे पहले वो दही वहाँ से थोड़ा सा निकाल लें, एक कटोरी दही, आधा कटोरी दही, या फिर बाज़ार से एक पैकेट ले आएँ। लाने के बाद किसी ज़रूरतमंद को या तो दान करें आप उस पैकेट दही को, या फिर आपके घर में हो तो कटोरी ले जाके किसी ज़रूरतमंद को दे दें। अन्यथा कोई कुछ भी ना लेता हो, जैसे कई बार कमेंट बॉक्स में लिखा होता है कि नहीं कोई कुछ लेता, आजकल लोग वहम करते हैं, तो मंदिर में दे आइएगा शाम को। ये शाम के समय आप उपाय कर देना कि दही ले जाके मंदिर में दे आना, या कोई लेता हो तो बिल्कुल किसी को दे देना, दही खिला देना किसी को। और बाज़ार से भी ला सकते हो आप दही, और इसको आप घर में है तो घर वाला भी दान कर सकते हो। आजकल तो बाज़ार में पैकेट मिलते हैं, एक पैकेट लाइए और किसी को भी दे दीजिए, कोई भी ले लेगा खाने के लिए, और या फिर मंदिर में ले सक दे सकते हैं। ये करने के बाद आप देखेंगे, और देते हुए किसी को भी दें तो बिल्कुल प्रार्थना करें विष्णु भगवान से या <clears throat> Bholenath से कि आपके शीघ्र विवाह के योग बनाए। ये माता पिता भी कर सकते हैं, दान वाला काम बच्चे खुद भी कर सकते हैं। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, <clears throat> share करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को।